बारिश के इस मौसम में कई पेड़ पौधे अपने आप उग जाते हैं और उनमें से कुछ पौधों को हम सब्जी के तौर पर खा सकते हैं, क्योंकि ये औषधीय गुणों से भरपूर होते हैं। और ऐसी ही एक सब्जी है Aghada. यह हमारे डाइजेशन के लिए बहुत अच्छी है। हम इसे इस मौसम में पूजा में भी यूज़ करते हैं और हम इसकी सब्जी भी बना सकते हैं। इस सब्जी को हमें दूसरे पत्तों वाली सब्जी की तरह ही बनाना है। हमें टेस्ट से ज़्यादा हेल्थ को इम्पोर्टेंस देना चाहिए और ऐसे हेल्दी सीजनल सब्जियों को हमारे खाने में ज़रूर इंक्लूड करना चाहिए। वैसे ये सब्जी खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिए। और आपके यहाँ इस सब्जी को क्या कहते हैं वो भी मुझे बताइए।